Hello and welcome to Exams Affair. आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है रामकृष्ण और आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ जुलाई महीने का current Affairs. इस महीने में मेरा थोड़ा एग्जाम था बहुत सारे, तो इसलिए आपको ये current Affairs वीडियो देने में थोड़ा सा देर हो रहा है, लेकिन अगले हफ्ते से लगातार वीडियो कंटिन्यू आते रहेगी। तो पिछला महीने की तरह इस बार भी मैंने all topics of current affairs को मैंने Sectionally Divide किया है, इससे आपको याद रखने में आसानी होगी। तो सबसे पहले मैं इस बार बुक्स एंड ऑथर से शुरू करने वाला हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो चाइना और इंडिया का जो रिलेशन है उसको लेकर दो बुक रिलीज हुआ है, तो पहले डिस्कस शुरू करते हैं। तो, तो सबसे पहले जो बुक है the long game how Chinese negotiate with India, इसको लिखा गया है विजय गोखले के द्वारा। The long game how Chinese negotiate with India written by Vijay Gokhale. Next है India versus China why they are not friends, इसको लिखा गया है कांति वाजपेयी के द्वारा। India versus China why they are not friends written by Kanti Bajpai. Next book है the Indian story, इसको लिखा है आर बी आई के फॉर्मर गवर्नर बिमल जालान ने। The Indian story written by Bimal Jalan. Next book है an ordinary life portrait of an Indian generation, इसको लिखा गया है अशोक लाभासा। अशोक लाभासा इंडिया के पूर्व फाइनेंस सेक्रेटरी रहे हैं, इलेक्शन कमीशन भी कमिश्नर भी पहले रहे हैं, और अभी अशोक लाभासा है एशियन डेवलपमेंट बैंक के वाइस प्रेसिडेंट है अशोक लाभासा अभी करंट प्रेजेंट में। तो अशोक लाभासा का बुक क्या है फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, an ordinary life portrait of an Indian generation written by Ashok Lavasa. Next है फिल्म डायरेक्टर राकेश ओम प्रकाश मेहरा ने अपना एक ऑटोबायोग्राफी लिखा है जिसका नाम है the stranger in the mirror. The stranger in the mirror autobiography of Rakesh Om Prakash Mehra. Next next book है the struggle within a memoir of the emergency, इसको लिखा है Ashok Chakraborty. Ashok Chakraborty the struggle within a memoir of the emergency. Next book है the Ramayana Shri Guru Gobind ji, इसको लिखा है बालजीत कौर तुलसी। बालजीत कौर तुलसी लिखा है the Ramayana of Shri Guru Gobind Singh ji.
नेक्स्ट बुक है, एक इम्पोर्टेंट बुक है riding free a Olympic journey. ये लिखा गया है इम्तियाज अनीस के द्वारा। इम्तियाज अनीस एक हॉर्स राइडर है जिसका मेमोर है riding free an Olympic journey. Next एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है Nathuram Godse the true story of Gandhi assassin. इसको लिखा गया है धावल कुलकर्णी के द्वारा। Dhawal Kulkarni Nathuram Godse the true story of Gandhi's assassin. Next है एक्टर करीना कपूर खान ने एक बुक लिखा है जिसका नाम है pregnancy Bible. Pregnancy Bible by Kareena Kapoor Khan. Next book है फ्रीडम फाइटर गोपाल कृष्ण गांधी के ऊपर the fourth lion essay for Gopal Krishna Gandhi. इसको लिखा गया है वेणु माधव गोविंदु एंड श्रीनाथ राघवन के द्वारा। नेक्स्ट बुक है पाल्लेकु पाताभिषेकम। ये बुक लिखा गया है याला मांचिली शिवाजी के द्वारा। याला मांचिली शिवाजी लिखी है पल्लेकु पाताभिषेकम। नेक्स्ट बुक है Urdu poets and writer gems of Deccan. इसको लिखा गया है जे एस लिप्तिखार। जे एस लिप्तिखार ने लिखी है Urdu Urdu poets and writers gems of Deccan. Next book है the great big lion. इसको लिखा गया है क्रिस्टिस नाइट के द्वारा। Christy Knight the great big lion. Next book है the art of conjuring alternate realities. इसको लिखा गया है शिवम शंकर सिंह एंड आनंद वेंकट नारायण। आनंद वेंकट नारायण एंड शिवम शंकर ने लिखी है the great sorry the art of conjuring alternate realities. So यहाँ पर हमारा बुक्स एंड ऑथर्स खत्म होता है। नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ जुलाई महीने का इंपॉर्टेंट डेट्स एंड उसका थीम्स को लेकर। तो चलिए शुरू करते हैं। So important dates and themes में सबसे पहले है जुलाई वन। जुलाई वन है national doctors day. National doctors day हर साल मनाया जाता है जून महीने का एक तारीख को, और ये इसलिए मनाया जाता है कि जुलाई महीने का एक तारीख है birthday of doctor Bidhan Chandra Roy, जो वेस्ट बंगाल के सेकेंड सी एम भी रहे हैं। ये एक बहुत ही उम्दा या फिर जो कहते हैं बहुत ही अच्छा डॉक्टर थे जिनको भारत रत्न भी मिला था नाइनटीन सिक्सटी वन में।
नेक्स्ट है जुलाई एक जुलाई की एक तारीख को और एक इम्पोर्टेंट चीज है जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो प्रतिस्थापना हुआ था वो जुलाई महीने का एक तारीख को हुआ था नाइनटीन फिफ्टी फाइव में, इसलिए जुलाई एक को माना जाता है एस बी आई का foundation day. Important days and theme में नेक्स्ट है जुलाई महीने का दो तारीख। जुलाई महीने का दो तारीख को दो चीज इंपॉर्टेंट है। पहला है world U F O day. World U F O day हर साल जुलाई महीने का दो तारीख में होता है। नेक्स्ट और एक जुलाई महीने का दो तारीख में और एक चीज है जो है world sports journalist day. World sports journalist day भी जुलाई महीने का दो तारीख। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट डे है वो है इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव्स। ये हर साल जुलाई महीने का पहला सैटरडे को मनाया जाता है और इस साल जुलाई महीने का पहला सैटरडे था थर्ड ऑफ जुलाई, तो इसलिए third July two thousand twenty one is the international day of cooperatives. और इस साल जो इसका थीम था वो था rebuild better together, rebuild better together. Next है वर्ल्ड जूनोसिस डे। जूनोसिस एक प्रकार का डिजीज होता है जो एनिमल से ह्यूमन ट्रांसमिट होता है, तो वर्ल्ड जूनोसिस डे होता है हर साल सिक्स जुलाई को और इस साल जो इसका थीम था let's break the chain of zoonotic transformation sorry transmission. Next है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे। ये हर साल ग्यारह जुलाई को होता है और इस साल जो इसका थीम था the impact of COVID nineteen pandemic on fertility. Next है आपका world Malala day. Malala day यानी कि जो यूसुफ मलाला जाई है, जो यंगेस्ट नोबेल विनर रहे हैं पीस के लिए, तो उनका जन्मदिन हुआ था, जन्म हुआ था बारह जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को, तो उसी दिन को माना जाता है world Malala day. So world Malala day twelve July. Next है सी पी डब्ल्यू डी यानी कि central public works department. Central public works department का स्थापना हुआ था बारह जुलाई को और ये इस साल इसका था एक सौ सरसठ फाउंडेशन डे। नेक्स्ट है पंद्रह जुलाई। पंद्रह जुलाई को होता है नेशनल प्लास्टिक सर्जरी डे और इस साल नेशनल प्लास्टिक सर्जरी डे को वर्ल्ड प्लास्टिक सर्जरी डे के लिए भी मनाया जाएगा, यानी कि नेशनल प्लास्टिक सर्जरी डे और वर्ल्ड प्लास्टिक सर्जरी डे एक ही दिन में है पंद्रह जुलाई। नेक्स्ट है पंद्रह जुलाई और एक चीज के लिए इंपॉर्टेंट है, वो है world youth skill day. World youth skill day का इस साल का जो थीम था वो था reimagining youth skills post pandemic.
नेक्स्ट है Indian Council of Agriculture Research का नाइन्टी थर्ड फाउंडेशन डे था सोलह जुलाई को। सोलह July ninety third foundation day of Indian Council of Agriculture Research. Next है सेवनटीन जुलाई। सेवनटीन जुलाई हर साल होता है World Day for International Justice. World Day for International Justice seventeen July. Next है World Brain Day. World Brain Day हर साल ट्वेल्व जुलाई को होता है और इस साल जो इसका थीम था stop multiple sclerosis. Stop multiple sclerosis theme of World Brain Day. Next है National Broadcasting Day. National Broadcasting Day हर साल होता है ट्वेंटी थर्ड जुलाई को। Twenty third July National Broadcasting Day. Next है कारगिल विजय दिवस। कारगिल विजय दिवस हर साल छब्बीस जुलाई को माना जाता है। आप सबको पता है कि कारगिल में जो वार हुआ था इंडिया और पाकिस्तान का नाइनटीन नाइन्टी नाइन में, जिसने इंडिया में का जीत हुआ था, तो इसलिए छब्बीस जुलाई को कारगिल विजय दिवस माना जाता है। नेक्स्ट है Central Reserve Police Force C R P F. C R P F का बयासी रेजिंग डे था सत्तासी सॉरी सत्ताईस जुलाई C R P F raising day. Next है World Hepatitis Day. World Hepatitis Day हर साल मनाया जाता है अट्ठाईस जुलाई को और इस साल जो इसका थीम था hepatitis can't wait. Hepatitis can't wait theme of World Hepatitis Day celebrated on twenty eight July. Next है twenty nine July International Tiger Day. International Tiger Day हर साल मनाया जाता है उनतीस जुलाई को और इस साल जो इसका थीम था वो था their survival is in our hand. Their survival in is our hand theme of International Tiger Day celebrated on twenty ninth July. Next important days है World Day Against Trafficking in Person. ये हर साल मनाया जाता है थर्टी जुलाई को और इस साल जो इसका थीम था victims voices lead the way. Victims voices lead the way theme of World Day Against Trafficking in Persons celebrated on thirty July. So so, यहाँ पर हमारा इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम्स खत्म हुआ। नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ जो जुलाई महीने में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट हुआ है उनके बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं अपॉइंटमेंट्स।
Next appointment में फर्स्ट क्वेश्चन है नागमा मोहम्मद मलिक। नागमा मोहम्मद मलिक को एम्बेसडर चूज किया गया है इंडिया की तरफ से पोलैंड के लिए। Nagma Mohammed Malik ambassador of Poland. Next है बी एस प्रधान। बी एस प्रधान को अपॉइंटमेंट किया है high commissioner of Tanzania. B S Pradhan high commissioner to Tanzania. Next है भारत के जो पूर्व रेल मंत्री रहे हैं पीयूष गोयल। पीयूष गोयल अब बन गए हैं राज्यसभा के लीडर, राज्यसभा लीडर पीयूष गोयल। और जो वाइस प्रेसिडेंट, वाइस लीडर यानी कि डेप्यूटी जिसको बोला जाता है, डेप्यूटी लीडर ऑफ राज्यसभा बने हैं Mukhtar Abbas Naqvi. Mukhtar Abbas Naqvi deputy leader of Rajya Sabha. Next famous cricketer Wasim Jaffer. Wasim Jaffer बन गए हैं ओडिशा क्रिकेट टीम के coach, Odisha cricket team coach Wasim Jaffer. Next है N S Srinivasa Murthy. N S Srinivasa Murthy बने हैं new honorary consul general of Vietnam for Karnataka. Honorary consul general of Vietnam for Karnataka N S Srinivasa Murthy. Next है गिरिधर आरमाने। गिरिधर आरमाने को दिया गया है additional charge as a chairman of National Highway Authority of India. National Highway Authority of India additional charge as chairman Giridhar Aramane. Next next है ट्विटर ने विनय प्रकाश को अपना रेसिडेंट ग्रीवेंस ऑफिसर चूज किया है for India. Vinay Prakash resident grievance grievance officer for India. Next है प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने अपना प्रेसिडेंसी काल लेने के बाद जो यू एस की तरफ से इंडिया के लिए एम्बेसडर है वो चूज किया गया है एरिक गारसेटी को, एरिक गारसेटी। नेक्स्ट है आर बी आई ने रीअपॉइंटमेंट किया है फेडरल बैंक का एम डी एंड सी ई ओ को, जो बने हैं Sam Srinivasan. Sam Srinivasan M D and C E O of Federal Bank. Next है एरियल हेनरी बने हैं हाइती के new prime minister. Haiti new prime minister Ariel Henry. Next है पेड्रो कैस्टिलो। पेड्रो कैस्टिलो बने हैं पेरू के प्रेसिडेंट, पेरू के new president Pedro Castillo.
नेक्स्ट है जो नेपाल के प्राइम मिनिस्टर थे केपी ओलमा केपी ओली शर्मा, वो अपना कॉन्फिडेंस वोट हार चुके हैं नेपाल के प्राइम जो पार्लियामेंट है वहां पर। और शेर बहादुर देबुआ शेर बहादुर देबुआ है नेपाल कांग्रेस पार्टी के मेंबर जो बने हैं नेपाल के new prime minister Sher Bahadur Deuba. Next है Bashar al Assad. Bashar al Assad फिर से प्रेसिडेंट बन गए हैं सीरिया की, Syria president Bashar al Assad. Next है आइजैक हेरेक्जोग। आइजैक हेरेक्जोग बने हैं इजराइल के new president, Isaac Herzog president of Israel. Next है केलियोपास डालिमिनी। केलियोपास डालिमिनी बने हैं ई स्वातिनी के new prime minister, Eswatini new prime minister Cleopas Dlamini. Next है नाजीब मिकाटी। नाजीब मिकाटी बने हैं लेबानन के new prime minister Najib Mikati. Next है फाम मिन चिन। फाम मिन चिन को री अपॉइंट किया है वियतनाम के new prime minister. Pham Minh Chinh reappointed as prime minister of Vietnam. Next है आइमेन बेनाड्रेहमन बने हैं अल्जीरिया के new prime minister. Algeria new prime minister Aymen Benabderrahmane. Next है इब्राहिम राइसी। इब्राहिम राइसी बने हैं ईरान के new president. Iran new president Ebrahim Raisi, ये पहले थे ईरान के चीफ जस्टिस और अब बन गए हैं प्रेसिडेंट। नेक्स्ट है अल जसीर। अल जसीर बने हैं new president of Islamic Development Bank. Islamic Development Bank के प्रेसिडेंट बने हैं अल जसीर। और इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है सऊदी अरबिया का जेद्दा में। नेक्स्ट है बान की मून। बान की मून यानी कि जो फॉर्मर सेक्रेटरी रहे हैं यू एन की बान की मून। बान की मून अब बन गए हैं chairman of International Olympic Committee के एथिक्स कमीशन के चेयरमैन। आई ओ सी के एथिक्स कमीशन के चेयरमैन बान की मून। नेक्स्ट है नासिर कमल। नासिर कमल बने हैं Bureau of Civil Aviation Security के director general. Nasir Kamal director general of Bureau of Civil Aviation secretary sorry security. Next है केनेथ जस्टर। केनेथ जस्टर बने हैं adviser of global boards of U S India Business Council. Adviser of in U S India Business Council Kenneth Juster. Next है जो इंडिया में गवर्नर होता है हर स्टेट का, तो रिसेंटली बहुत सारा गवर्नर को एक स्टेट से दूसरा स्टेट में ट्रांसफर किया गया है, तो इसके बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। करीबन सात आठ गवर्नर चेंज हुआ है, तो स्टार्ट करता हूँ।
तो श्रीधरन पिल्लाई, श्रीधरन पिल्लाई आप बने हैं गोवा के governor, Goa new governor Sreedharan Pillai. और सत्यदेव नारायणा, सत्यदेव नारायणा अब बन गए हैं त्रिपुरा के नया governor, Satyadev Narayan governor of Tripura. Next है रामेश बियास, रामेश बाइस बने हैं झारखंड के new governor, Ramesh Bais Jharkhand new governor. Next है मांगू भाई चांगू भाई पटेल, मांगू भाई चांगू भाई पटेल बने हैं governor of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh governor Mangu Bhai Changu Bhai Patel. Next है बंदारू दत्तात्रेय, बंदारू दत्तात्रेय बने हैं हरियाणा के न्यू गवर्नर, बंदारू दत्तात्रेय बने हैं गवर्नर ऑफ हरियाणा। नेक्स्ट है इंडिया के पूर्व यूनियन मिनिस्टर रहे हैं तहलार चाट गहलोत, तहलार चाट गहलोत बने हैं कर्नाटका के new governor, Karnataka new governor Thawar Chand Gehlot. Next है हरिबाबू कुंभमपति, हरिबाबू कुंभमपति बने हैं मिजोरम के new governor, Mizoram new governor Haribabu Kambhampati. Next है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर बने हैं हिमाचल प्रदेश के new governor, Himachal Pradesh new governor Rajendra Vishwanath Arlekar. Next है लेफ्टिनेंट जनरल सुनील पुरी गोस्वामी, सुनील पुरी गोस्वामी बने हैं D G corps of army air defence, army air defence D G lieutenant general Sunil Puri Goswami. Next है जो इंडियन एयरफोर्स है, इंडियन एयरफोर्स के न्यू वाइस चीफ चुना गया है air marshal Vivek Ram Chaudhari, Vivek Ram Chaudhari Indian air force vice chief. Next है डॉक्टर नारायण मूर्ति, डॉक्टर नारायण मूर्ति बने हैं D G of D R D O missile and strategic system, D G of D R D O missile and strategic system doctor Narayana Murthy. Next है राकेश अस्थाना, राकेश अस्थाना बने हैं दिल्ली पुलिस के commissioner, Delhi police commissioner Rakesh Asthana. Next है नंदन नीलेकानी, नंदन नीलेकानी बने हैं adviser to the panel to prevent digital monopolies, digital monopolies को जो डिजिटल मोनोपोलीज को रोकने के लिए जो एडवाइसर कमेटी है उसमें एडवाइसर बनाया गया है नंदन नीलेकानी को। नेक्स्ट है National Highway Authority of chairman S S Sandhu, S S Sandhu अब बन गए हैं उत्तराखंड के new chief secretary, Uttarakhand new chief secretary S S Sandhu.
Next है Indian American Veena Reddy. Indian American Veena Reddy बने हैं U S Agency for International Development के mission director. Veena Reddy mission director of U S Agency for International Development. Next है वेट लिफ्टर साइखम मीराबाई चानू, जो ओलंपिक में सिल्वर जीते हैं इस बार, इनको बनाया गया है A S P of Manipur, A S P of Manipur Mirabai Chanu. Next है पुष्कर सिंह धामी। पुष्कर सिंह धामी बने हैं उत्तराखंड के new chief minister, Uttarakhand new chief minister Pushkar Singh Dhami. Next है बासवराज बोम्बाई। बासवराज बोम्बाई बने हैं कर्नाटक के new chief minister, Karnataka new chief minister Basavaraj Bommai. Next है जो एक न्यू मिनिस्ट्री फॉर्म किया गया है कोऑपरेशन, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन। तो मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन के न्यू प्राइम मिनिस्टर बने हैं हमारे home minister Amit Shah ji. Home minister Amit Shah named new minister of the newly formed ministry, Ministry of Cooperation. Next है chairman of N N A. N A A का मतलब है कि नेशनल एंटी प्रॉफिटरिंग अथॉरिटी, जिसका शॉर्ट फॉर्म है एन ए ए। तो इसका जो चेयरमैन बनाया गया, एक्टिंग चेयरमैन बने हैं Aman Shah. Aman Shah acting chairman of N A A. Next एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया और जापान मिलकर एक international cooperation and convention centre बना है वाराणसी में, जिसका नाम है Rudraksh. Rudraksh new convention international convention centre of India built in Varanasi with the help of Japan. Next है सुधांशु मित्तल। सुधांशु मित्तल बने हैं खो खो फेडरेशन के president. Kho kho president kho kho federation के प्रेसिडेंट सुधांशु मित्तल। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि खो खो गेम में कितना पार्टिसिपेंट होता है। नेक्स्ट है एंडी जैसी। एंडी जैसी बने हैं सी ई ओ ऑफ अमेजन। जो पहले founder and C E O of Amazon था वो था जेफ बेजोस। अब जेफ बेजोस के जगह पर आया है Andy Jassy, C E O of Amazon. Next है लेफ्टिनेंट जनरल संजीव कुमार शर्मा। संजीव कुमार शर्मा बने हैं deputy chief of army staff. Sanjeev Kumar Sharma deputy chief of army staff. Next है एन वेणुधर रेड्डी। एन वेणुधर रेड्डी बने हैं ऑल इंडिया रेडियो के director. All India Radio director N Venudhar Reddy. Next है इंडिया और रशिया के बीच एक मऊ पैक्ट साइन हुआ है कोकिंग कोल को लेकर। न्यू पैक्ट बिटवीन इंडिया और Russia in coking coal. Next है नीट। नीट यानी कि All India Medical Entrance Exam. तो नीट अब से नेक्स्ट टाइम से टोटल थर्टीन लैंग्वेज में होगा और जो नया दो लैंग्वेज ऐड किया गया है वो है पंजाबी एंड मलयालम। नेक्स्ट है इंदौर। इंदौर है मध्य प्रदेश के एक शहर। इंदौर बने हैं पहला इंडियन सिटी जिनको international clean air crystal programme में शामिल किया गया है। यानी कि इसमें क्या होता है कि जो एयर है सिटी का इसको प्यूरिफाई किया जाता है इसके under international clean air crystal programme. Selected city is Indore. Next है Khadi and Village Industry Commission के यानी कि के वी आई सी। के वी आई सी के न्यू चेयरमैन बने हैं Vinay Kumar Saxena. Vinay Kumar Saxena chairman of K V I C. Next है ताज हसन। ताज हसन बने हैं chief of civil defence and home guards. Taj Hasan chief of civil defence and home guards. Next है इंडियन अमेरिकन अतुल कश्यप। अतुल कश्यप को U S interim envoy to India appoint किया गया है। U S interim envoy to India Atul Kashyap. Next है नीति आयोग के सी ई ओ अमिताभ कांत। अमिताभ कांत का जो टेन्योर है उनको एक साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। अमिताभ कांत नीति आयोग सी ई ओ। नेक्स्ट है जी थिरुभासागम। जी थिरुभासागम को अपॉइंट किया गया है president of A I U. A I U यानी कि Association of Indian University. Association of Indian University president G Thiruvasagam. Next है मधुमिता बालाजी। मधुमिता बालाजी को अपॉइंट किया गया है president of Police Families Welfare Society. Police Families Welfare Society president Madhumita Balaji. Next है P V S L N Murthy. P V S L N Murthy को अपॉइंट किया गया है chairman and M D of N E D F I. N E D F I यानी कि North Eastern Development Finance Corporation Limited. N E D F I M D and chairman P V S L N Murthy.
सो, यहाँ पर आपका अपॉइंटमेंट खत्म हुआ। नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ इम्पोर्टेंट अवार्ड्स एंड ऑनर्स को लेकर, तो चलिए शुरू करते हैं। नेक्स्ट है ओडिशा पोएट राजेंद्र किशोर पंडा। राजेंद्र किशोर पंडा ने जीती है कुंभेपू राष्ट्रीय पुरस्कार दो हज़ार बीस। कुंभेपू राष्ट्रीय पुरस्कार दो हज़ार बीस राजेंद्र किशोर पंडा। नेक्स्ट है बांग्लादेश के नोबेल लॉरेट मोहम्मद यूनिस। मोहम्मद यूनिस जीती है ओलंपिक लॉरेल। ओलंपिक लॉरेल जीती है Bangladesh Nobel laureate Mohammad Yunus. Next है पायल कपाडिया का documentary A Night of Knowing Nothing, ये जीती है the Oil d'Or award. Oil d'Or award Payal Kapadia documentary A Night of Knowing Nothing. Next है U N D P Equator Prize. U N D P Equator Prize मिली है स्नेहा कुंजा ट्रस्ट एंड आधिमालाई पाजागुइंदियार, ये दोनों एन जी ओ को मिला है U N D P Equator Prize. Next है Cannes film festival. Cannes film festival में जो बेस्ट और हाईएस्ट अवार्ड होता है वो है Palme d'Or award. Palme d'Or award goes to Titane directed by Julia Ducournau. Next है बेस्ट डायरेक्टर। बेस्ट डायरेक्टर है Leos Carax for his cinema Annette Annette. Next है बेस्ट एक्टर। बेस्ट एक्टर है Caleb Landry. Caleb Landry best actor for his movie Nitram. Next है बेस्ट एक्ट्रेस। बेस्ट एक्ट्रेस है रेनेट रेनभेस। रेनेट रेनभेस जीती है best actress for her movie Worst Person in the World. Next है भाईदेई डोंगरे। भाईदेई डोंगरे बने हैं Miss India U S A दो हज़ार इक्कीस। Miss India U S A दो हज़ार इक्कीस भाईदेही डोंगरी। नेक्स्ट है ग्राफिक आर्टिस्ट आनंद राधाकृष्णन ने जीता है एइसनर अवार्ड। एइसनर अवार्ड ये जीता है यू के के जो कलरिस्ट है जॉन पियर्सन, इनके साथ मिलकर जीता है एइसनर अवार्ड। और ये इन्होंने जीता है इनका जो ग्राफिक नोवेल है Blue in Green, Blue in Green के लिए जीता है एइसनर अवार्ड।
नेक्स्ट है महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस के लिए दिया गया है सिंगर आशा भोसले को। महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार टू आशा भोसले। नेक्स्ट है साइंटिस्ट काजल चक्रवर्ती। साइंटिस्ट काजल चक्रवर्ती ने जीता है Norman Borlaug award. Norman Borlaug award win by Kajal Chakraborty. So यहाँ पर हमारा अवार्ड्स एंड ऑनर्स खत्म हुआ। नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ साइंस एंड टेक्नोलॉजी को लेकर, तो चलिए शुरू करते हैं। नेक्स्ट है बार्क यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ने डेवलप किया है highly efficient super hydrophobic and super oleophobic cotton by radiation technology. BARC discover super hydrophobic super oleophobic cotton. Next है D R D O and All India Council of Technical Education, ये दोनों ने मिलकर लॉन्च किया है एमटेक। एमटेक लॉन्च किया, सॉरी मतलब एमटेक एक सब्जेक्ट के ऊपर लॉन्च किया है, वो है डिफेंस टेक्नोलॉजी। डिफेंस टेक्नोलॉजी के ऊपर आप आप, आप नेक्स्ट एमटेक कोर्स चालू किया गया है D R D O and A I C T E के द्वारा। नेक्स्ट है आईआईटी कानपुर। आईआईटी कानपुर ने डेवलप किया है four K G light unmanned drone helicopter. Unmanned drone helicopter discover by I I T Kanpur. Next है गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि एक national centre of excellence for animation, visual effects, gaming and comics के ऊपर एक नेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को स्थापित किया जाएगा। और एक हुआ होगा जो आईआईटी बॉम्बे है, आईआईटी बॉम्बे के साथ कोलैबोरेशन करके ये चीज स्थापित किया जाएगा, national centre of excellence for animation, visual effects, gaming and comics in collaboration with I I T Bombay. Next है आईआईटी कानपुर ने लॉन्च किया है innovation hub to find cyber security for drones. Cyber security for drones innovation hub launches by I I T Kanpur. Next है आईआईटी रोपर। आईआईटी रोपर ने डेवलप किया है ऑक्सीजन रोटेटिंग डिवाइस जिसका नाम है Amblex. Amblex oxygen rotating device develop by I I T Ropar.
नेक्स्ट है आईआईटी मद्रास ने लॉन्च किया है एनबी ड्राइवर। एनबी ड्राइवर है एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल जिसके जरिए जो कैंसर कॉजिंग म्यूटेशन सेल्स होता है उनको एनालाइज किया जा सकता है। So I I T Madras launches N B driver for analyzing the cancer causing mutation in cells using artificial tools. Next है I I T Madras and Sony India software, ये दोनों मिलकर एक हैकाथॉन होस्ट करने वाला है जिसका नाम है संवेदना संवेदन संवेदन hosted host will be I I T Madras and Sony India Software Center. Next है यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा world first programmable commercial satellite launch किया गया है जिसका नाम है Eutelsat Quantum. Eutelsat Quantum a commercial satellite launch by European Space Agency और it is the first programmable commercial satellite. Next एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नासा ने अनाउंस किया है अपना new space near earth asteroid scouts यानी कि एनईए स्काउट, इसको लॉन्च किया जाएगा नवंबर महीना में और इसका जो टेस्ट वगैरह है वो सब कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट है बिलियनर जेफ बेजोस ने, यानी कि जो अमेज़न के फाउंडर रहे हैं और पूर्व C E O Jeff Bezos, Jeff Bezos ने अपना पहला स्पेस जर्नी किया है अब एक रॉकेट में जिसका नाम है न्यू शेफर्ड और इसको बिल्ड किया गया है ब्लू ओरिजिन के द्वारा। नेक्स्ट है शीर्षा बंदला। शीर्षा बंदला है सेकेंड इंडियन बॉर्न वोमेन जिन्होंने स्पेस में फ्लाई किया है जुलाई ग्यारह को और, और अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी वो रिटर्न भी आ चुका है स्पेस से। नेक्स्ट है चाइना ने लॉन्च किया है न्यू मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट जिसका नाम है Fengyun three E. New meteorological satellite by China Fengyun three E, जिसको शॉर्ट में एफ वाई थ्री भी बोला जाता है। नेक्स्ट है चाइनीज एस्ट्रोनॉट ने सक्सेसफुली पास परफॉर्म किया है China's first tandem space walk, China's first tandem space walk.
सो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ current Affairs यहाँ पर खत्म करना हूँ। नेक्स्ट में इंडेक्स को लेकर डिस्कस करने वाला हूँ। इंडेक्स में सिर्फ दो ही रैंक निकला है जुलाई महीने में, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले है global startup ecosystem index. Global startup ecosystem index को रिलीज किया है स्टार्टअप ब्लिंक ने, जिसमें इंडिया का रैंक है ट्वेंटी और पिछला साल इंडिया का रैंक था ट्वेंटी थ्री। और जो टॉप टू कंट्रीज है ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम में वो है U S A and U K. Next है ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स। ए में जो रैंक को लेकर जो एक पूरा वीडियो निकला था दो हज़ार इक्कीस का रैंक, वहां पर भी मैंने ये दिया था, तो फिर से एक बार दे रहा हूं क्योंकि जुलाई महीने में हुआ था। तो ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स में इंडिया का रैंक है टेंथ और इंडिया ने मूव किया थर्टी सेवन प्लेस, इसलिए ये इम्पोर्टेंट है। और ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स को रिलीज करता है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन और टॉप किया कंट्री है यू एस और सेकेंड में जो रैंक है वो दो कंट्री है यू के एंड सऊदी अरेबिया और थर्ड कंट्री है एस्टोनिया। सो ये बस एक शॉर्ट इंफॉर्मेशन था इंडेक्स को लेकर। नेक्स्ट मैं स्पोर्ट्स के लेकर डिस्कस करने वाला हूँ। स्पोर्ट्स डिस्कस करने से पहले मैं बता देता हूँ, यहाँ पर मैंने जो जो ओलंपिक और पैरा ओलंपिक से रिलेटेड क्वेश्चन है इसको अभी के लिए मैंने बात रखा है। तो अभी जो मैं कुछ दिन बाद ही, पाँच सात दिन बाद ही ओलंपिक्स और पैरा ओलंपिक्स को लेकर एक स्पेशल वीडियो ले आने वाला हूँ, तो उसमें मैं सब कुछ डिस्कस करूंगा ओलंपिक्स के सभी इंफॉर्मेशन के बारे में। तो चलिए स्पोर्ट्स को लेकर डिस्कशन शुरू करते हैं। सो स्पोर्ट्स में है पहला क्वेश्चन, देवदूत पाडिकल बैट्समैन है, इंडिया के लिए खेलता है। तो देवदूत पाडिकल बने हैं first twenty first centurion born Indian player to debut to debut in international cricket, यानी कि जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है उसमें जन्म लिया पहला क्रिकेटर है जो ओ डी आई में सिलेक्ट हुआ, ओ डी आई में परफॉर्म किया पहले बार। नेक्स्ट है ईशान किशन। ईशान किशन बने हैं पहला फर्स्ट एवर इंडियन बैट्समैन जिन्होंने टी ट्वेंटी और ओ डी आई दोनों की डेब्यू में फिफ्टी किया, यानी कि हाफ सेंचुरी किया ईशान किशन। ईशान किशन से जुड़ा हुआ और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ईशान किशन बने second Indian to make his O D I debut on his birthday, यानी कि अपना जन्मदिन पे इन्होंने ओ डी आई मैच में इंटर यानी कि वनडे इंटरनेशनल में डेब्यू किया।
नेक्स्ट है जो दो हज़ार बत्तीस के लिए जो ओलंपिक पैरा ओलंपिक होगा उसका होस्ट कंट्री चूज किया गया है ऑस्ट्रेलिया की ब्रिस्बेन सिटी को। ऑस्ट्रेलिया की ब्रिस्बेन सिटी में होगा दो हज़ार बत्तीस के लिए Olympic and para Olympic games. Next है सिमोन बाइल्स। सिमोन बाइल बने हैं पहला एथलीट जिनको अपना खुद का ट्विटर इमोजी मिला है। Simone Biles first athlete to receive her own Twitter emoji. Next है लुइस हैमिल्टन जो मर्सिडीज कार को चलाते हैं। लुइस हैमिल्टन जीती है British Grand Prix. British Grand Prix own by Lewis Hamilton. Next है Max Verstappen. Max Verstappen Red Bull car को ड्राइव करता है। मैक्स वेस्टापेन जीती है Australia Austrian Grand Prix. Austrian Grand Prix own by Max Verstappen. Next है फाइट। फाइट यानी कि जो इंटरनेशनल चेस फेडरेशन है इसको बोला जाता है फाइट। तो इंटरनेशनल चेस फेडरेशन ने अपना हेडक्वार्टर शिफ्ट किया है स्विट्जरलैंड की लॉजेन में। नेक्स्ट है शिखर धवन। शिखर धवन बने हैं ओल्डेस्ट इंडियन जो कैप्टेंशिप कैप्टेनशिप है, यानी शायद जो श्रीलंका सीरीज हुआ था उसमें इन्होंने कैप्टन किया था, तो ओल्डेस्ट इंडियन कैप्टन बने हैं शिखर धवन। नेक्स्ट है स्विट्जरलैंड, मंगोलिया और ताजिकिस्तान, ये तीनों कंट्री को आई सी सी का नया मेंबर चूज किया है। आई सी सी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के नया three member Switzerland, Mongolia, Tajikistan. Next है Asian Youth Games. Asian Youth Games जो थर्ड एशियन यूथ गेम्स होगा वो होगा नवंबर महीना में चाइना में। चाइना की गुआंगडोंग में होगा एशियन यूथ गेम्स। नेक्स्ट है जो वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप दो हज़ार छब्बीस में होगा उसका होस्ट कंट्री चूज किया गया है इंडिया को। नेक्स्ट क्वेश्चन में पिछला वीडियो में बहुत बार बोल चुका हूँ, लेकिन ये हुआ था इसी महीने में, जुलाई महीने में, इसलिए फिर से बोलना पड़ता है। जो यूएफा यूरो टाइटल है, यूएफा यूरो इस साल जीता है इटाली ने। इटाली ने फाइनल में इंग्लैंड को बीट किया। और जो यूएफा यूरो लीग है इसमें गोल्डन बूट विनर रहे हैं पोर्तुगाल के क्रिस्टियानो रोनाल्डो। नेक्स्ट है कोपा अमेरिका। कोपा अमेरिका इस साल जीता अर्जेंटीना ने। अर्जेंटीना ने बीट किया ब्राजील को फाइनल में। और जो गोल्डन बूट जीता कोपा अमेरिका में वो है अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी।
नेक्स्ट है वोमेन एशियन कप दो हज़ार बीस, यानी कि मैं क्रिकेट के बारे में बात कर रहा हूं, तो वोमेन्स एशियन कप दो हज़ार बीस के लिए होस्ट करेगा मुंबई और पुणे। Mumbai and Pune दो हज़ार बाईस women's Asian cup. Next है आर्मन आर्मेनिया के लेवोन एरोनियन, लेवोन एरोनियन ने जीती है Gold Money Asian Rapid Online Chess title. Gold Money Asian Rapid Online Chess title जीती है लेवोन एरोनियन। नेक्स्ट है चाइना के एक व्यक्ति है होउ याफेन, होउ याफेन जीते हैं FIDE chess dot com women speed chess championship. FIDE chess dot com women speed chess championship जीती है चाइना होउ याफेन। नेक्स्ट है आयरलैंड के सिमी सिंह, आयरलैंड के सिमी सिंह बने हैं पहला क्रिकेटर जिन्होंने सेंचुरी किया नंबर एट में बैट करते हैं। नंबर एट बैट्समैन जिन्होंने सेंचुरी किया वो है आयरलैंड के सिमी सिंह। नेक्स्ट है मलेशिया एंड चिली बने हैं दो हज़ार तेईस के लिए men's and women's hockey junior world cup. Men's and women's hockey junior world cup दो हज़ार तेईस के लिए ऑर्गेनाइज कंट्री है मलेशिया एंड चिली। नेक्स्ट है बी सी सी आई ने रिकमेंड्स किया है cricketer Mithali Raj and R Ashwin को खेल रत्न अवार्ड के लिए। B C C I recommends Mithali Raj and R Ashwin for Khel Ratna award. Next है श्रीलंका बने हैं अब सबसे ज्यादा लूजिंग लूज किया हुआ ओ डी आई मैच में सबसे ज्यादा बार हारी है कंट्री। इन्होंने टोटल ओ डी आई में हिस्ट्री में चार सौ अट्ठाईस मैच हारी है और ये सरपास किया है इंडिया का चार सौ सत्ताईस लॉस को। नेक्स्ट है अभिमन्यु मिश्रा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभिमन्यु मिश्रा, अभिमन्यु मिश्रा बने हैं youngest grandmaster, youngest grandmaster at the age of twelve Abhimanyu Mishra.
नेक्स्ट है क्रिकेटर मिथाली राज बने हैं ऑल फॉर्मेट्स जो वोमेन्स क्रिकेट है इसमें सबसे ज्यादा रन करने वाला है leading run scorer Mithali Raj. Next है बांग्लादेश के क्रिकेटर महमूदुल्लाह। महमूदुल्लाह ने डिसीजन लिया है कि टेस्ट क्रिकेट से वो रिटायरमेंट लेंगे। Test cricket retirement by Mahmudullah from Bangladesh. Next है क्रोएशिया के मारिजा सिकक। मारिजा सिकक बने हैं पहला वोमेन्स अंपायर जो मेंस सिंगल टेनिस फाइनल के मैच में ऑफिशिएट किया है। इन्होंने विमेल्डन का जो फाइनल था इस साल, इसको अंपायर इसमें अंपायर था क्रोएशिया के Maria Sikak, first female umpire. Next है भांटिका अग्रवाल। भांटिका अग्रवाल ने जीती है national women's online chess title. National women online chess title wins by Vantika Agarwal. Next है हॉकी इंडिया ने लॉन्च करी है player oriented web based platform Heroes Connect. Heroes Connect को लॉन्च किया है हॉकी इंडिया ने। नेक्स्ट है विश्वनाथन आनंद ने डिफीट किया व्लादिमीर क्रैमनिक को और जीती है the Sparkassen trophy. The Sparkassen trophy जीता है विश्वनाथन आनंद। नेक्स्ट है ए I F F यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन। तो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन में जो इस साल का जो अवार्ड है उसके बारे में डिस्कस करता हूं। तो संदेश संदेश जिंगर, डिफेंडर संदेश जिंगर बने हैं फुटबॉलर ऑफ the year, और जो इमर्जिंग प्लेयर बने हैं सुरेश सिंह वांगजम। सुरेश सिंह वांगजम एक मिडफील्डर है। नेक्स्ट है बाला देवी बने हैं women's footballer of the year. Bala Devi खेलते हैं एक यूरोपियन कप रेंजर्स के लिए, स्कॉटलैंड के लिए। नेक्स्ट है वाको इंडिया किकबॉक्सिंग फेडरेशन, इसको अब सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रिकॉग्नाइजेशन दिया गया है नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन का, आको इंडिया किकबॉक्सिंग फेडरेशन। नेक्स्ट है para high jumper Mariyappan Thangavelu बने हैं टोक्यो पैरा ओलंपिक के लिए flag bearer Mariyappan Thangavelu. So यहाँ पर मैंने स्पोर्ट्स का डिस्कशन खत्म किया और आ, आपको फिर से याद दिलाता हूँ कि ओलंपिक का वीडियो मैं पाँच सात दिन के अंदर ले आने वाला हूँ। वहां पर मैं ओलंपिक के बारे में सिर्फ डिस्कस करूंगा और अभी पैरा ओलंपिक भी चल रहा है तो उसका भी एक साथ ही कर दूंगा। सो नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ ऑबिचुअरी को लेकर।
सो obituary में सबसे पहले एंड दुखदायक खबर है दानिश सिद्दीकी, फोटो जर्नलिस्ट दानिश सिद्दीकी ये एक इंडियन है, इनको तालिबान ने मार दिया है। अभी एक रहस्य है कि तालिबान का रॉकेट लॉन्चिंग से मारा गया कि कैसे मारा गया पता नहीं चला, लेकिन अफगानिस्तान में इनका डेथ हुआ दानिश सिद्दीकी, जिन्होंने पुलित्जर प्राइज भी जीता था अपना डॉक्यूमेंट्री रोहिंग्या रिफ्यूजीज क्राइसिस के लिए। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश के पूर्व C M Virbhadra Singh recently passed away. Virbhadra Singh C M sorry ex C M of Himachal Pradesh passed away. Next है पाकिस्तान के former caretaker prime minister Mir Hazar Khasru passed away. Pakistan former caretaker P M Mir Hazar Khusro passed away. Next एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही न्यूज में था ये। हाइती के जो प्रेसिडेंट है जोवेनल मौसी, जोवेनल मौसी को अपना घर के सामने आतंकवादी हमले के द्वारा मारा गया। Jovenel Moise president of Haiti assassinated in front of his home. Next है famous mimicry artist Madhav Moghe. Madhav Moghe recently passed away. Mimicry artist Madhav Moghe. Next है former Indian hockey player Keshav Dutt. Keshav Dutt recently passed away. Next है पाकिस्तान के पूर्व president Mamnoon Hussain. Mamnoon Hussain Pakistan former president passed away. Next है former Indian cricketer Yashpal Sharma passed away. Yashpal Sharma जो नाइनटीन एटी थ्री में इंडिया पहला वर्ल्ड कप जीता था, उस टीम का मेंबर था यशपाल शर्मा। सो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है Indian architect designer Gira Sarabhai. Gira Sarabhai passed away. Next है Indian theatre film actress Surekha Sikri. Surekha Sikri passed away. Next है बांग्लादेश के legendary folk singer Fakir Alamgir. Fakir Alamgir passed away. Next है Marathi poet Satish Kalsekar. Satish Kalsekar passed away.
नेक्स्ट है Indian badminton legend Nandu Natekar passed away. Nandu Natekar badminton legend passed away. Next है वेटरन कनाडा एक्ट्रेस जयंती, जिस जिसका ओरिजिनल नेम है कमला कुमारी। कमला कुमारी जयंती भी जिसका निक नेम है, तो Kannada actress Jayanti passed away. So obituary को लेकर डिस्कशन यहाँ पर खत्म हुआ। यहाँ पर मैंने बहुत सारे जो क्वेश्चन होता है ना कि five time M P M P passed हो गया, जो होता है एम एल ए पास्ट हो गया, बहुत सारे सी एम का, ये सब मैंने आउट कर दिया क्योंकि ये सब क्वेश्चन का भी पूछा नहीं जाता है ऑबिचुअरी में, तो इसलिए मैंने इसको ओमिट कर दिया। सो नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ ब्रांड एम्बेसडर को लेकर, यानी कि जुलाई महीने में किन किन को ब्रांड एम्बेसडर नया चूज किया गया है कंपनी के द्वारा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले है, हर हर महीना में रहता है अक्षय कुमार। अक्षय कुमार बने हैं brand ambassador of Covishield test kit. Covishield test kit के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं अक्षय कुमार। नेक्स्ट है एक्ट्रेस श्रुति हासन। एक्ट्रेस श्रुति हासन बने हैं brand ambassador for World Wide Fund for Nature India. World Wide Fund for Nature India ambassador actress Shruti Haasan. Next है यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी बने हैं brand ambassador of Khadi Prakritik print. Khadi Prakritik print के एम्बेसडर है नितिन गडकरी। नितिन गडकरी कौन सा डिपार्टमेंट, कौन सा मिनिस्ट्री में है, आप कमेंट में जरूर लिखना। नेक्स्ट है Bombay Shaving. Bombay Shaving company के जो ब्रांड एम्बेसडर है वो चूज किया गया है R Ashwin. R Ashwin brand ambassador of Bombay Shaving. Next है Wow Life Science. Wow Life Science company के ब्रांड एम्बेसडर बनी है Kareena Kapoor Khan. Kareena Kapoor Khan brand ambassador of Wow Life Science. So brand ambassador का डिस्कशन यहाँ पर खत्म कर हुआ। नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ रिकॉर्ड एंड अचीवमेंट्स को लेकर, यानी कि कौन सा कौन सा नया रिकॉर्ड्स बना है जुलाई महीना में, इसके बारे में डिस्कस करता हूँ। सहरोज काशिफ बने हैं यंगेस्ट पर्सन जो रीच किया के टू के टू को। के टू सिंह के टू का हाइट क्या है eight thousand six hundred eleven metre K two highest. तो ये आरोहण किया है, स्केल किया सहरोज काशिफ अपना एज नाइनटीन इयर्स में।
नेक्स्ट है मध्य प्रदेश के ज्योति रात्रे। ज्योति रात्रे बने हैं oldest Indian women to scale Mount Elbrus. Mount Elbrus को स्केल किया Jyoti Ratre at the age of fifty two. Next है कांचन उगुसांडी। कांचन उगुसांडी बने हैं पहला वोमेन बाइकर जो स्केल किया उमिलिंग लापास। उमिलिंग लापास है ईस्टर्न लद्दाख में। नेक्स्ट है world tallest sand castle. World tallest sand castle was built in Denmark. Denmark के ब्लोखुस में बने हैं world tallest sand castle. Next है नॉर्वे के क्रेस्टेन वारहोम। नॉर्वे क्रेस्टन वारहोम बनाए हैं नया रिकॉर्ड चार सौ मीटर में। इन्होंने अपना चार सौ मीटर क्रॉस किया छियालीस पॉइंट सात ज़ीरो सेकेंड में। सो रिकॉर्ड एंड अचीवमेंट्स का डिस्कशन यहाँ पर खत्म हुआ। नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ बैंकिंग एंड इकोनॉमिक अफेयर्स को लेकर। बैंकिंग एंड इकोनॉमिक अफेयर्स में सबसे पहला क्वेश्चन, नाबार्ड। नाबार्ड ने सैंक्शन किया चार सौ छियालीस crore for drinking water projects in the district of Punjab. Punjab के लिए नाबार्ड ने सैंक्शन किया चार सौ छियालीस करोड़। आप कमेंट में बताना नाबार्ड का फुल फॉर्म एंड नाबार्ड का स्थापना कब हुआ था बिना गूगल किए। नेक्स्ट है इंडिया फोर्थ, इंडिया बने हैं अब fourth largest forex reserve holder. Total कुल मिला के फॉरेक्स रिजर्व आप इंडिया के पास है four hundred sorry six hundred twelve billion और इंडिया ने सरपास किया रशिया को। नेक्स्ट है Paytm payment banks become the first bank to issue one crore FASTags in India. Next है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपना ब्रांच लॉन्च किया राष्ट्रपति भवन दिल्ली में। राष्ट्रपति भवन में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपना ब्रांच खोला। नेक्स्ट है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने इंडिया का जो ग्रोथ रेट है इसको फोरकास्ट किया दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस के लिए ten percent. A D B projected India's growth rate ten percent for the financial year two thousand twenty-one to two thousand twenty-two. Next है International Monetary Fund. International Monetary Fund ने इंडिया जीडीपी ग्रोथ रेट को प्रोजेक्ट किया है nine point five percent for the financial year two thousand twenty-one and twenty-two and eight point five percent for the financial year two thousand twenty-two and two thousand twenty-three के लिए।
नेक्स्ट है रिलायंस रिटेल वेंचर ने चालीस पॉइंट नौ परसेंट चालीस पॉइंट नौ पाँच परसेंट स्टेक परचेज किया जस्ट डायल में और इन्होंने ये परचेज किया तीन हज़ार चार सौ सत्तानवे करोड़ में। नेक्स्ट है आरबीआई ने कैंसिल किया licence of doctor Shivaji Rao Patil Nilangekar Urban Cooperative Bank. Shivaji Rao Patil Nilangekar Urban Cooperative Bank's license has been cancelled by R B I. Next है Razorpay partner with Mastercard to launch Mandate H Q. Mandate H Q launched by Razorpay in partnership with Mastercard. Next है इंडिया का जो कोल प्रोडक्शन है ये दो हज़ार बीस टू दो हज़ार इक्कीस के लिए डिक्लाइन हुआ दो पॉइंट दो ज़ीरो परसेंट, ये कोविड के कारण डिक्लाइन आया है। नेक्स्ट है इंडियन ओवरसीज बैंक बने हैं second most valued list private sector bank. Indian Overseas Bank second valued public sector bank. Next है H D F C bank. H D F C bank ने लॉन्च किया है सलाम दिल से इनिशिएटिव। सलाम दिल से initiative launched by H D F C bank. Next है वर्ल्ड बैंक ने एट बिलियन लोन दिया है फ्रांस को अपना Covid vaccine Covid nineteen vaccine के लिए। नेक्स्ट है you U S ने पच्चीस मिलियन एट यानी कि ये फ्री में दिया है, पच्चीस million money has been given to India for its COVID nineteen vaccination. और कुल मिला के जब से कोरोना शुरू है कोविड नाइनटीन तब से टोटल यू एस ने इंडिया को हेल्प किया two thousand sorry two hundred twenty six million money से। ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी कि इंडिया को इसको रिटर्न नहीं करना पड़ेगा। नेक्स्ट है इंडियन बैंक ने अपना एक बिजनेस मॉनिटरिंग प्रोग्राम चालू किया जिसका नाम है M S M E Prerna. M S M E Prerna launch by Indian Bank. Next है फेसबुक बने हैं यंगेस्ट कंपनी जो वन ट्रिलियन माइलस्टोन को छुआ। वन ट्रिलियन माइलस्टोन को छूने वाला यंगेस्ट कंपनी बने हैं फेसबुक। और फेसबुक बने हैं fifth U S company to join the world trillion club.
नेक्स्ट है इंडिया ने अपना जो import tax on crude palm oil है इसको अब डिक्रीज कर दिया है पंद्रह परसेंट से ten percent for three months, यानी कि जुलाई, अगस्त और सितंबर के लिए। नेक्स्ट है फेडरल बैंक। फेडरल बैंक ने एक artificial intelligence power assistant launch किया है जिसका नाम है FIDI. FIDI artificial intelligence by Federal Bank. इससे क्या होगा कि जो कस्टमर्स है इनको बैंकिंग रिलेटेड जो क्वारीज है ये बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। नेक्स्ट है जो कंपनी गूगल है, गूगल को फ्रांस कंपटीशन अथॉरिटी ने पाँच सौ मिलियन यूरोज फाइन किया है। नेक्स्ट है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन हर साल अपना इंटरनेशनल माइग्रेंट वर्कर्स के ऊपर एक सीरीज लॉन्च करता है, एक, एक पब्लिश करता है एक रिपोर्ट जो जिसके अंडर आप दिखा जा रहा है कि माइग्रेंट वर्कर्स टोटल अभी ग्लोबली इंडिया में है एक सौ उनसठ मिलियन, एक सौ उनसठ million migrant workers are still now in global. Next है एजुकेशनल कंपनी बाइजू। बाइजू ने जो Singapore based great learning app है, यह app portal great learning company है, इसको छह सौ मिलियन में परचेस किया। So banking and economic affairs से रिलेटेड क्वेश्चन अब यहाँ पर खत्म हुआ। नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ वर्ल्ड के रिलेटेड क्वेश्चन जिसको मैंने नाम दिया है वर्ल्ड अफेयर्स। नेक्स्ट सबसे पहला जो क्वेश्चन है वर्ल्ड अफेयर्स में वो है world first three D printed steel pedestrian bridge को अनवील किया एम्स्टर्डम ने। एम्स्टर्डम बने हैं world first three D printed steel pedestrian bridge. Next है जो कंट्री ताइवान है, ताइवान ने अपना एक first office in Europe launch किया है यूरोप के लिथुआनिया में। लिथुआनिया में लॉन्च किया है अपना first office using the name Taiwan. ये इसलिए इंपॉर्टेंट है यूजिंग the name Taiwan क्योंकि इंडिया जो जो एम्बेसी है ताइवान का विभिन्न विभिन्न राष्ट्रों में उसका नाम है ताइवान एम्बेसी नहीं, उसका नाम दिया जाता है जैसे कि इंडिया में है इसको बोला जाता है ताइपी रिप्रेजेंटेटिव हाउस। एम्बेसी भी नहीं बोला जाता है, रिप्रेजेंटेटिव बोला जाता है सिर्फ और सिर्फ ताइवान के लिए। और ये हर कंट्री दुनिया में पंद्रह कंट्रीज को छोड़कर हर कंट्री मानता है चाइना के प्रेशर की वजह से, वन चाइना पॉलिसी के लिए। इसके बारे में डिटेल्स में एक वीडियो भी ले आऊंगा।
तो लिथुआनिया तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट अब बन गया है क्योंकि लिथुआनिया है पहला कंट्री जो ताइवान को परमिशन दिया कि आप अपने खुद की नाम से ही अपना एम्बेसी खोल सकते हो, और इसके लिए लिथुआनिया के ऊपर चाइना ने बहुत सारा बैन भी डाल दिया है। नेक्स्ट है यू एस ए बने हैं फर्स्ट गल्फ स्टेट जिन्होंने अपना एम्बेसी ओपन किया इजराइल में। नेक्स्ट नेक्स्ट है world deepest pool. World deepest pool tourist के लिए ओपन किया गया है दुबई में। नेक्स्ट है world first conjugate COVID nineteen vaccine को लॉन्च किया गया है क्यूबा की द्वारा, जिसका नाम दिया गया है Soberana. Soberana two Soberana two world first conjugate COVID nineteen vaccine by Cuba. Next है यू एस ने अपना जो रिपोर्ट है चाइल्ड सोल्जर प्रिवेंशन एक्ट के लिए, उस रिपोर्ट में टर्की और पाकिस्तान को आप लिस्ट में डाल दिया है। Child prevention sorry child soldier prevention act list में अब आ गया है पाकिस्तान एंड टर्की। नेक्स्ट है अर्जेंटीना बने हैं दुनिया का पहला कंट्री जो सालमन फार्मिंग के ऊपर बैन किया। Salmon farming now banned in Argentina. Next है चाइना बने हैं पहला सॉरी पहला नहीं, चाइना को आप वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हू के द्वारा मलेरिया फ्री कंट्री घोषित किया गया है। नेक्स्ट है एन सी पी आई यानी कि National Payment Corporation of India. ये जो भूटान है, भूटान का साथ मिलकर आप इंडिया का जो यू पी आई पेमेंट है भीम भीम आप आप अभी भूटान कंट्री भी यूज कर सकता है। भूटान को आप भीम यूज करने का परमिशन दिया गया है। और Bhutan is the first country to adopt U P I standard for its Q R development and Bhutan is the only country to issue both RuPay card of and as well as Bhim U P I. RuPay card and Bhim दोनों ही आप भूटान में यूज कर सकते हो और भूटान की जो रेसिडेंस है वो भी यूज कर सकता है। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इंडिया ओन मेक वैक्सीन है कोवैक्सीन। कोवैक्सीन को ब्राजील ने अपना ऑर्डर सस्पेंड किया, तीन सौ चौबीस मिलियन डील कैंसिल किया ब्राजील ने कोवैक्सीन का। नेक्स्ट है <coughs> सॉरी चाइना ने अनवील चाइना ने अनवील किया एक हाई स्पीड मैग्लेव ट्रेन जिसका स्पीड है जिस ट्रेन का छह सौ किलोमीटर पर आवर। नेक्स्ट है बांग्लादेश ने जो फ्री इंटरनेट सर्विस है इसके ऊपर बैन किया है। Free internet service for social media has been banned by Bangladesh. Next है China begins construction of first commercial small modular reactor. World first commercial small modular reactor construction started by China और इसका जो नाम दिया गया है वो है Linglong one. Linglong one world first commercial small modular reactor. Next है नाइजीरिया ने अपना खुद का एक क्रिप्टो करेंसी शुरू किया है जिसका नाम है e naira crypto currency. E naira crypto currency by Nigeria. Next है Philippines was the is the first country to allow commercially production of genetically modified golden rice. Genetically modified golden rice now will be produced produced by Philippines. So world affairs का डिस्कशन यहाँ पर खत्म हुआ। नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ India and its states affairs, यानी कि इंडियन अफेयर्स। इंडियन अफेयर्स में first question, prime minister Modi का जो ट्विटर हैंडल है इसका आप फॉलोअर बन गए हैं सेवेंटी मिलियन फॉलोअर और ये बने हैं highest followed active politician. Next है नागालैंड के जो नागालैंड के चिली है राजा मिर्चा। राजा मिर्चा को अब लंदन के लिए एक्सपोर्ट किया जा रहा है पहली बार। So Raja Mircha from Nagaland will be exported to London. Next next है Puri becomes the India's first city to provide quality drinking taps water. First city in India to provide quality drinking tap water is Puri from Odisha. Next है इंडियन रेलवे ने जब से कोरोना शुरू हुआ है total two hundred metric ton liquid max oxygen supply किया है बांग्लादेश को। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र बने हैं पहला स्टेट जिन्होंने अपना जो एजुकेशनल डॉक्यूमेंट्स है इसको ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के हेल्प के जरिए इशू किया शुरू किया है। नेक्स्ट है Central government to set up Indian Institute of Heritage at Gautam Buddh Nagar of Noida, U P. Indian Institute of Heritage will be established in Gautam Buddh Nagar of U P, of Noida in U P. Next है कंट्रीज फर्स्ट, यानी कि इंडिया का पहला ड्राइवरलेस पॉड टैक्सी जो है उसको रन किया जाएगा नोएडा एयरपोर्ट से नोएडा फिल्म सिटी तक। टोटल चौदह किलोमीटर का डिस्टेंस है जहां पर ड्राइवरलेस पॉड टैक्सी अब चलाया जाएगा। नेक्स्ट है तेलंगाना ने अपना जो ट्रेडिशनल फेस्टिवल है आशा बोनालू, आशा बोनालू को इस बार सेलिब्रेट किया गया बहुत ही बड़ी तरीके से। Asha Bonalu fest traditional festival from Telangana. Next है लद्दाख बने हैं first union union territory to achieve hundred percent first dose of COVID nineteen vaccine, यानी कि लद्दाख है सबसे पहला यूनियन टेरिटोरी जहां पर हंड्रेड परसेंट लोगों को फर्स्ट वैक्सीन ऑफ कोरोना दिया जा चुका है। नेक्स्ट है मांदु मांदुआदी रेलवे स्टेशन को अब नया नाम दिया गया है बनारस, और ये दिया गया है नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ ईस्टर्न जो रेलवे है इसके दिया गया मांदुदी रेलवे का नया नाम है बनारस। नेक्स्ट है India's first grain A T M, India's first grain A T M has been set up in Gurugram of Haryana. First grain A T M Gurugram Haryana. Next है लद्दाख और सिक्किम के बीच एक मूव पैक्ट साइन हुआ है ऑर्गेनिक सर्टिफिकेशन एजेंसी के साथ। Sikkim organic state organic certification agency के साथ लद्दाख यूनियन टेरिटरीज का एक मूव पैक्ट साइन हुआ है। नेक्स्ट है महात्मा गांधी का एक स्टैचू है जो जिसका अनवील किया जॉर्जिया में, और इसका जो अनवील किया गया है हमारे external affairs minister S Jaishankar के द्वारा। नेक्स्ट है world first genetically modified rubber plant has been set up in Assam. Next है India's first five star hotel atop railway track in Gandhinagar. India's first five star hotel atop railway track in Gandhinagar. Next है N T P C N T P C to set up India's largest solar park at Rann of Kutch. India's largest solar park at Rann of Kutch in Gujarat. Next है जो इंडियन गवर्नमेंट है, इंडियन गवर्नमेंट का जो डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइज है, इसको आप फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर लेकर आया ले आया है। सो now next next है केरला गवर्नमेंट ने अपना खुद का एक O T T platform launch करने का निर्णय लिया है। नेक्स्ट है Vijayawada become the India's railways first station to be covered with one thirty kilowatt power solar panels. Next, first commercial shipment of Misri variety of cherries from Kashmir exported to Dubai. So जो मिश्री वैरायटी ऑफ चेरीज है, इसको पहली बार कश्मीर से दुबई एक्सपोर्ट किया जा रहा है। नेक्स्ट नेक्स्ट है इंडिया का पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क इनॉग्रेट किया गया है उत्तराखंड में। नेक्स्ट है रशिया ने जो तमिलनाडु का कुदाकुलम है वहां पर फिफ्थ न्यूक्लियर प्लांट सेटअप कर रहा है आप। नेक्स्ट है सेंट्रल गवर्नमेंट ने नागालैंड स्टेट को डिस्टर्ब एरिया घोषित किया for a another period of six month. So Nagaland is the disturb area of India for another six month declare by central government. Next है जो कोविड नाइनटीन वैक्सीन है मॉडर्ना, मॉडर्ना को आप इंडिया में यूज करने के लिए परमिशन मिल चुका है। नेक्स्ट है इंडियन रेलवे ने fast movable fresh water tunnel aquarium open किया है बेंगलुरु स्टेशन में। Fast movable fresh water tunnel aquarium launch in Bengaluru railway station. Next है इंडिया का जो ओल्डेस्ट रनिंग न्यूज़पेपर है मुंबई समाचार, मुंबई समाचार अब बन अब इसका जो एज हो गया है दो सौ दो सौ इयर्स कंप्लीट कर चुका है India oldest running newspaper Mumbai Samachar. Next है जो इंडिया में प्रोड्यूस होता है भालिया व्हीट, भालिया व्हीट को आप एक्सपोर्ट किया जा रहा है केनिया और श्रीलंका में। भालिया व्हीट जो प्रोड्यूस होता है वो मेनली होता है गुजरात में।
Next है इंडिया का पहला क्रिप्टोगैमिक गार्डन। क्रिप्टोगैमिक गार्डन को अब इनाग्रेट किया गया है देहरादून ऑफ उत्तराखंड में। देहरादून में लॉन्च किया गया है क्रिप्टोग्राफिक गार्डन गार्डन। नेक्स्ट है यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी ने इनाग्रेट किया country's first private liquefied natural gas plant. Country's first private liquefied natural gas plant inaugurated by Nitin Gadkari in Nagpur. Next है P M A Y U has launched a short film contest खुशियों का आशियाना। खुशियों का आशियाना इसको लॉन्च किया गया है जो इंडिया का पचहत्तर इयर्स कंप्लीट हुआ इंडिया का आज़ादी का इस साल, जिसको नाम दिया गया है आज़ादी का अमृत महोत्सव। आज़ादी का अमृत महोत्सव के लिए लॉन्च किया गया है एक शॉर्ट फिल्म कॉन्टेस्ट जिसका नाम दिया गया है खुशियों का आशियाना। नेक्स्ट है मेघालय स्टेट। मेघालय स्टेट ने अब एनसीसी को as a optional subject for under graduate course में शामिल किया है। So N C C will be now the optional subject in undergraduate for Meghalaya students. Next है उत्तर प्रदेश बने हैं largest ethanol producing state in the country. Largest ethanol producing state Uttar Pradesh. Next है आसाम के जो सीएम है हिमंत बिस्वा शर्मा, ये आप एक इन्होंने एक फाउंडेशन स्टोन रखी है bamboo industrial park. Bamboo industrial park foundation stone laid by Himanta Biswa Sarma in Dima Hasao, Dima Hasao of Assam. Next है इंडियन आर्मी ने एक वार मेमोरियल ओपन किया in the memory of Captain Gurjinder Singh. Captain Gurjinder Singh Suri के नाम पे एक वार मेमोरियल लॉन्च किया गया है। जो कैप्टन गुरजिंदर सिंह है इनका इनका डेथ हुआ था बिरसा मुंडा ऑपरेशन के दौरान इन नाइनटीन नाइंटी नाइन में। नेक्स्ट है India's first maritime arbitration centre launch किया गया है गुजरात के गांधीनगर में। India's first maritime arbitration centre in Gujarat Gandhinagar.
नेक्स्ट है जो नॉर्थ ईस्ट में जो मणिपुर है, मणिपुर में पहला ट्रेन कनेक्शन नहीं था, अब मणिपुर में ट्रेन लिंक ट्रेन लिंक हुआ है और मणिपुर में पहला पैसेंजर ट्रेन भी अब रीच किया इस आ, कुछ जुलाई महीना में। सो नॉर्थ ईस्ट में Manipur now connects with the Indian railway map. Next है जो high court and high court of Jammu Kashmir and Ladakh है, इसको रीनेम करके अब बनाया गया है high court of Jammu Kashmir and Ladakh. इसका पहला नाम था शायद high court of Jammu Kashmir, इसको अब चेंज करके, क्योंकि अब तीन दो टेरिटोरी में डिवाइड किया गया है तो इसलिए इसका नाम चेंज कर दिया गया। सो, यहाँ पर इंडियन अफेयर्स को लेकर जो जो current Affairs था वो खत्म हुआ। अभी मैं डिस्कस करने वाला हूँ जो नया नया कंपनी स्थापित हुआ है या फिर कंपनी के द्वारा कुछ नया कुछ लॉन्च किया गया है जो वर्ल्ड में यानी कि और फिर इंडिया में पहली बार है, तो उसी को मैंने नाम दिया है न्यू लॉन्च। तो चलिए न्यू लॉन्च के बारे में डिस्कस करता हूँ। न्यू लॉन्च में सबसे पहले है जो अमेज़न है, कंपनी अमेज़न, इन्होंने अपना पहला फास्ट डिजिटल केंद्र लॉन्च किया है इंडिया में। और ये इंडिया में जो सूरत है, सूरत गुजरात की सूरत में अब लॉन्च किया गया है फास्ट डिजिटल केंद्र। नेक्स्ट है राकेश झुनझुनवाला ने अनाउंस किया है अपना खुद का एक एयरलाइन जिसका नाम दिया गया है Akasa Air. Akasa Air launch by Rakesh Jhunjhunwala. Next है जो गूगल का पेरेंट कंपनी है अल्फाबेट, अल्फाबेट ने एक न्यू रोबोट कंपनी लॉन्च किया है रोबोटिक्स के ऊपर जिसका नाम है Intrinsic. Intrinsic launch by Google parents company Alphabet. Next है आई सी सी आर। आई सी सी आर यानी कि Indian Council of Cultural Research, इन्होंने बंगबंधु चेयर लॉन्च किया है दिल्ली यूनिवर्सिटी में। नेक्स्ट है फोनपे और फ्लिपकार्ट, ये दोनों कंपनी में, में अपना पार्टनरशिप किया और लॉन्च किया एक contactless payment system scan and pay, scan and pay. Next है पेटीएम ने लॉन्च किया postpaid mini service, postpaid mini service by Paytm. Next है फेसबुक। फेसबुक ने एक new publishing tool publishing tool launch किया है जिसका नाम दिया गया है bulletin. Bulletin new publishing tool of Facebook. So new launch को लेकर डिस्कशन यहाँ पर खत्म हुआ। नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ इंपॉर्टेंट समिट्स को लेकर।
नेक्स्ट समिट में सबसे पहला क्वेश्चन है बिमस्टेक। बिमस्टेक समिट इस बार हुआ श्रीलंका में। Sri Lanka is the hosted country for BIMSTEC. और आप कमेंट में जरूर बताना बिमस्टेक में जो सेवन कंट्री है उस सेवन कंट्री का नाम आप कमेंट में जरूर बताना बिना गूगल किए हुए। नेक्स्ट नेक्स्ट है Central and South Asia Connectivity Conference was held in Tashkent of Uzbekistan. Central and South Asia Connectivity Conference in Tashkent of Uzbekistan. Next है जो एससीओ है शंघाई कॉर्पोरेशन, इसका जो डिफेंस मिनिस्टर का मीटिंग हुआ था अभी रिसेंटली दूसरा ताजिकिस्तान की दुशांबे में, ताजिकिस्तान की दुशांबे में डिफेंस मिनिस्टर कॉन्क्लेव हुआ और इस मीटिंग में हमारे इंडिया की तरफ से था राजनाथ सिंह जी। और जो डिफेंस अभी और एक कॉन्फ्रेंस हुआ था एससीओ समिट में जो फॉरेन मिनिस्टर है उनको लेकर, और यहाँ पर इंडिया को रिप्रेजेंट किया एस जयशंकर साहब ने। और ये भी हुआ था, ये समिट भी हुआ था ताजिकिस्तान में, क्योंकि अभी के लिए जो शंघाई कॉर्पोरेशन का प्रेसिडेंटशिप है वो ताजिकिस्तान के पास है। नेक्स्ट है जो ब्रिक्स के जो फाइव कंट्रीज है, BRICS BRICS labour and employed ministry का मीटिंग हुआ था under the presidency of India. So summit को लेकर बस थोड़ा सा इंफॉर्मेशन था, ज्यादा कुछ नहीं हुआ इस महीने में, अभी कोविड चल रहा है, कुछ हो भी नहीं रहा है। तो नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ जो इम्पोर्टेंट स्कीम्स है इंडिया का और इंडिया का स्टेट्स का, उस स्कीम्स के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसको ध्यान से, बहुत ध्यान से देखना। सो स्कीम्स में सबसे पहला क्वेश्चन, राजस्थान की गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है किसान मित्रा ऊर्जा योजना, किसान मित्रा ऊर्जा योजना ऑफ राजस्थान। बेसिकली इस स्कीम के अंदर जो फार्मर्स है उनको हर मंथ वन थाउजेंड रुपया दिया जाएगा, किसान मित्र ऊर्जा योजना बाय राजस्थान। नेक्स्ट है हरियाणा गवर्नमेंट ने लॉन्च किया one block one product scheme, one block one product scheme launch by Haryana. Basically इस जो स्कीम है, ये स्कीम के अंदर ये स्कीम लॉन्च किया गया है बेसिकली जो स्मॉल इंडस्ट्री है रूरल एरियाज में, इसको प्रमोट करने के लिए लॉन्च किया गया है। So one block one product scheme is Haryana.
नेक्स्ट है जो तेलंगाना गवर्नमेंट है, तेलंगाना गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन देगा अपना जो लोकल स्टूडेंट है, यानी कि तेलंगाना का खुद का स्टूडेंट्स के लिए अब से फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन रहेगा। नेक्स्ट है केरला गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है मातृ कवचम। मातृ कवचम बेसिकली इस स्कीम के अंदर जो प्रेग्नेंट वोमेन है उनको वैक्सीन देने के लिए ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, Matru Kavacham by Kerala government. Next है मोहा आरोग्य स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसको लॉन्च किया गया है महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा। आरोग्य से आपको पता चल रहा है कि ये हेल्थ हेल्थ रिलेटेड एक स्कीम होगा। तो बेसिकली इस स्कीम के अंदर जो महाराष्ट्र के ट्वेंटी थाउजेंड यूथ्स है इनको स्पेशल ट्रेनिंग दिया जाएगा thirty six different health care course में। So Maha Arogya skill development programme by Maharashtra. Next next है सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है एक नया प्लेटफॉर्म जिसका नाम है Kisan Sarathi. Basically from by this platform जो फार्मर्स है, फार्मर्स को राइट इंफॉर्मेशन मिलेगा फार्मिंग को लेकर in their desire language. Next है सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया school innovation ambassador training programme. Basically इस प्रोग्राम में जो नया नया जो टीचर इंक्लूड हुआ या फिर जो बहुत पुराने टीचर हैं उनको ऑनलाइन मोड में ट्रेनिंग दिया जाएगा जिसका नाम है school innovation ambassador training programme. Next है गुजरात गवर्नमेंट। गुजरात गवर्नमेंट बने हैं, गुजरात गवर्नमेंट अब डिसाइड किया है यूनिफॉर्म देगा आंगनवाड़ी किड्स के लिए। So uniform for Anganwadi kids will be deliver by Gujarat government. Next है कर्नाटका के जो सी एम है, पूर्व सी एम रहे, अभी तो बासवराज बोम्बाई है, तो B S Yediyurappa former C M, इन्होंने लॉन्च किया था electric bike taxi scheme, electric bike taxi scheme by Karnataka. Next है हरियाणा गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है free bus travel facility for Sanskrit scholar. जो संस्कृत के स्टूडेंट है उनके लिए फ्री बस ट्रैवल फैसिलिटी दिया जाएगा हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। नेक्स्ट है कर्नाटका गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है one percent reservation for transgender in government jobs. So government job में अब वन परसेंट रिजर्वेशन दिया जाएगा ट्रांसजेंडर को बाय कर्नाटका गवर्नमेंट।
नेक्स्ट है जो उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट है, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने अपना एक नया स्टेट पॉपुलेशन पॉलिसी लॉन्च किया है जो बहुत ही न्यूज में था, population policy by Uttar Pradesh government. और जिस स्कीम के अंडर लॉन्च किया गया है और एक नया प्रोग्राम जिसका नाम है Shagun kits, Shagun kits. Basically इस स्कीम के जो प्रोग्राम है इसके द्वारा जो नया जो न्यूली जो नया कपल है इनको अवेयरनेस के लिए लॉन्च किया गया है शगुन किट्स। नेक्स्ट है कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने अपना एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जिसका नाम है operation Parab, operation Parab by Cochin International Airport. Next है जम्मू एंड कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है एम सिन्हा, इन्होंने एक नया स्पेशल असिस्टेंस स्कीम लॉन्च किया है जिसका नाम है S A S C M. Basically जो कोविड नाइन्टीन मॉर्टेलिटी हुआ है उनके लिए लॉन्च किया गया है S A S C M. इस इस स्कीम के अंदर वन थाउजेंड पर मंथ जो रुपया दिया जाएगा जो कोविड मॉर्टेलिटी के लिए। नेक्स्ट है लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा, इन्होंने लॉन्च किया है Hausla scheme, Hausla scheme for Jammu and Kashmir women enterprise. Next है राजस्थान गवर्नमेंट ने लॉन्च किया निरा निर्यातक बनो, निर्यातक बनो scheme for the local traders to take business abroad. So Rajasthan government ने लॉन्च किया है निर्यात बनो स्कीम लोकल ट्रेडर्स के लिए अपना बिजनेस को बड़ा करने के लिए। नेक्स्ट है K V I C and Border Security Force B S F ने मिलकर लॉन्च किया है project bolt. Project bolt launch किया गया है राजस्थान की जैसलमेर में। बेसिकली इस स्कीम के अंदर जो इंडियन डेजर्ट, जो राजस्थान में जो बहुत सारे डेजर्ट है इसको ग्रीन यानी कि जो प्लांट करने के लिए लॉन्च किया गया है project bolt by K V I C and B S F. Next next है केरला पुलिस ने एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है जिसका नाम है pink protection. Basically by this initiative they want to promote the women in public, private and digital spaces. For the protection of women in public, private and digital spaces, Kerala government has launched Pink Protection Initiative. Next, नेक्स्ट है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है सी बी एस ई board का, जिसका नाम है Safal. Safal stands for Structure Assessment for Analysing Learning. Safal launched by Prime Minister Narendra Modi, a initiative of C B S E board. Next है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट आयुर्वेदा को प्रमोट करने के लिए एक स्कीम लॉन्च करी है जिसका नाम है Devaranaya. Devaranaya scheme to promote Ayurveda by Madhya Pradesh government. Next Madhya Pradesh से जुड़ा हुआ और एक स्कीम है, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने एक स्पेशल फोर्टी स्क्वाड लॉन्च करी है जिसके जरिए जो सेफ्टी ऑफ वुमेन्स और गर्ल्स के लिए स्पेशल फोर्टी स्क्वाड लॉन्च करी है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट नेक्स्ट है यू पी गवर्नमेंट ने पंचायत सेक्रेटेरिएट स्थापित किया है ऑल पंचायत में। So panchayat secretary in all panchayat by U P government. Next है हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट। हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है बच्चों का सहारा फोन हमारा इनिशिएटिव। बच्चों का सहारा फोन हमारा initiative by Himachal Pradesh government. Next next है Indian Council for Cultural Relation I C C R, जिसको शॉर्ट फॉर्म में बोला जाता है, तो उन्होंने एक कैंपेन लॉन्च करी है जिसका नाम है काला विश्व। बेसिकली इस स्कीम के द्वारा जो ट्रेडिशनल फोक आर्टिस्ट है या फिर जो रूरल आर्टिस्ट है उनके तरफ पहुंचने के लिए एक कैंपेन लॉन्च करी है जिसका नाम है काला विश्व बाय I C C A R. Next है आसाम से जुड़ा हुआ जो स्कीम। आसाम गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया है कि जो इंडिया में जो नेशनल गेम्स होता है, नेशनल गेम्स में जो भी मेडल लेकर आएगा उनको वो जो जो स्पोर्ट्स कैटेगरी में जो एक स्पेशल रिजर्वेशन रहता है उसके तहत सभी को गवर्नमेंट जॉब दिया जाएगा। So Assam government decided to give job to every national game medalist. Next next है आसाम गवर्नमेंट ने जो टी वर्कर होता है उनके लिए एक इनिशिएटिव लॉन्च किया है जिसका नाम है Assam tea industry special initiative scheme, जिसको शॉर्ट में बोला जाता है A T I S I S. आपको इसका फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट है शिमला पुलिस ने वोमेन्स अगेंस्ट क्राइम के लिए लॉन्च करी है Veerangana on wheels. Veerangana on wheels launch by Shimla police to check crime against women. Next है एजुकेशनल मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक। अभी ये एजुकेशनल मिनिस्टर नहीं है, ये पूर्व एजुकेशनल मिनिस्टर रहे थे जुलाई महीने में। आप सबको पता है कि एक रिसफल हुआ था एजुकेशनल ऑल मिनिस्टर्स का, तो अभी के लिए जो एजुकेशनल मिनिस्टर है वो है धर्मेंद्र प्रधान, जो पहले पेट्रोलियम मिनिस्टर थे। तो धर्मेंद्र प्रधान अभी के लिए एजुकेशनल मिनिस्टर है। सो नेक्स्ट स्टार्ट करता हूँ। एजुकेशनल मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने लॉन्च करी है Nipun Bharat. Nipun Bharat launches by educational ministry of India. Next है होम मिनिस्टर अमित शाह ने लॉन्च करी है green Sohra afforestation campaign at Sohra in Meghalaya. And ये जो कैंपेन है इसको जो कंटिन्यू चलाएगा ये है Assam rifle and Meghalaya government. Next है कर्नाटका गवर्नमेंट प्लानिंग कर रही है कि वो अपनी स्टेट में मॉडल टेनेंसी एक्ट को चालू करने का। Model tenancy act by Karnataka government to be planned for their future. So यहाँ पर स्कीम्स को लेकर डिस्कशन खत्म हुआ। नेक्स्ट में इंडिया में या फिर वर्ल्ड में जो डिफेंस को लेकर जो जो न्यूज है current Affairs में उसके बारे में डिस्कस करता हूँ। सो डिफेंस में पहला न्यूज है इंडिया और रशिया के बीच जो इंदिरा एक्सरसाइज होता है वो इस साल हुआ रशिया के वोल्गोग्राड में। रशिया के वोल्गोग्राड में इस साल Indra exercise India and Russia के बीच हुआ और ये इस बार इसका ट्वेल्व एडिशन था। नेक्स्ट है रशिया ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया अपना S five hundred anti defence air system. अभी जो anti defence air system Russia के पास बेस्ट है और अभी वो वो वर्ल्ड में भी बेस्ट है एंटी एयर डिफेंस सिस्टम, वो है एस फोर हंड्रेड। और आप सबको एक न्यूज साथ में देता हूं कि India S four hundred purchase करने के लिए रशिया को ऑर्डर दिया है और शायद दो हज़ार बाईस के लास्ट में हमारे पास भी वर्ल्ड के best anti air defence system S four hundred आ जाएगा। नेक्स्ट है डी आर डी ओ का जो पहले से ही एक मिसाइल है आकाश मिसाइल, उसका जो रेंज है वो आप अपडेटेड करके अस्सी किलोमीटर कर दिया गया और सक्सेसफुली टेस्ट फायर भी हो चुका है। आप डी आर डी ओ का जो आकाश मिसाइल है उसका न्यू अपडेटेड रेंज है अस्सी किलोमीटर। नेक्स्ट है under project पचहत्तर इंडियन गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि वो six conventional diesel electric submarine प्रस्तुत करने का निर्णय लिया है और ये जो ऑर्डर दिया गया है Larsen and Toubro and Mazagon Dockyards Limited, Mazagon Dockyards Limited है मुंबई में।
नेक्स्ट है इंडियन एयरफोर्स का जो सोरंग हेलीकॉप्टर है वो इस साल जो मैक्स एयर शो होने वाला है रशिया में, मैक्स है रशिया के एक शहर, वो मैक्स एयर शो में इंडियन एयरफोर्स का सोरंग हेलीकॉप्टर हिस्सा लेगा। नेक्स्ट है इंडिया श्रीलंका एंड मालदीव्स के बीच एक वर्चुअल ट्राइलेटरल एक्सरसाइज हुआ जिसका नाम है T T X exercise. So T T X T T X exercise by India, Sri Lanka and Maldives. Bharat Dynamics Limited and Ministry of Defence के बीच एक मऊ पैक्ट साइन हुआ है जो आकाश मिसाइल्स है उन, उसका मैन्युफैक्चर के लिए, और ये जो डील हुआ है ये टोटल चार सौ निन्यानवे करोड़ का है। नेक्स्ट नेक्स्ट इंडियन नेवी ने रिसीव किया है अपना tenth anti submarine warfare aircraft P eight I from Boeing. Boeing है एक अमेरिकन कंपनी। नेक्स्ट है पाकिस्तान आर्मी ने China made V T four battle tanks को अपना जो आर्मी में जो अस्त्रगार होता है वहां पर इंक्लूड कर लिया है, China made V T four battle tanks. Next है इंडिया का अपना खुद का बनाया हुआ ड्रोन डिफेंस डोम अब डेवलप हो चुका है ग्रीन ग्रेने सॉरी ग्रेने रोबोटिक्स के द्वारा, जिसका नाम है Indrajaal. Indrajaal India indigenous drone defence dome. Next है defence minister defence minister Rajnath Singh ने जो आर्मी स्कीइंग एक्सपेडिशन है आर्मेक्स इक्कीस आर्मेक्स इक्कीस का शुभारंभ किया डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने। Indian naval ship Tabar Tabar ship इस साल पार्टिसिपेट किया रशियन नेवी का तीन सौ पच्चीसवें नेवी डे में इस साल इंडिया की तरफ से ताबार शिप पार्टिसिपेट किया। नेक्स्ट है जो इंडियन ओशियन नावल सिंपोजियम जो एक एक्सपेडिशन होता है नेवी का, उस इस साल इसका होस्ट कंट्री था फ्रेंच, और जो ये एक्सपेडिशन हुआ था वो हुआ था इटाली में। नेक्स्ट है जो मेरीटाइम एक्सरसाइज होता है काटलास एक्सप्रेस। काटलास एक्सप्रेस में इस साल इंडिया की तरफ से पार्ट लिया I N S Talwar. I N S Talwar participate in Cutlass Express exercise. Next है जो एक जोरोस्टार शिप है जो सैचेल्स जो नेवी है, Seychelles coast guard and navy, उसका शिप है जोरोस्टार शिप, जिसको डेवलप किया इंडिया ने, और इंडिया में ये डेवलप किया गार्डन रीच Ship Builders and Engineering Limited. Garden Reach Ship Builders and Engineering Limited का हेडक्वार्टर है कोलकाता में। So Garden Reach Ship Builder ने डेवलप किया सेशेल्स के लिए एक शिप जिसका नाम है जोरोस्टर शिप। सो डिफेंस को लेकर डिस्कशन यहाँ पर खत्म हुआ। नेक्स्ट मैं डिस्कस करने वाला हूँ जो न्यू मोबाइल ऐप और ई पोर्टल चालू किया गया है इंडिया के द्वारा, इंडिया के स्टेट्स के द्वारा या फिर विभिन्न देश के द्वारा जो app and e portal launch किया है जो current Affairs में न्यूज में है, इसके बारे में डिस्कस करता हूँ। ऐप एंड ई पोर्टल में सबसे पहला है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है my government मेरी सरकार पोर्टल। My government मेरी सरकार portal by Uttar Pradesh government. Basically इस पोर्टल के साहाଯ୍य में जो उत्तर प्रदेश के जो रेसिडेंट्स हैं वो अपना फीडबैक गवर्नमेंट को दे सकता है और गवर्नमेंट अपना जो जो स्कीम है वेरियस, इस स्कीम स्कीम का जो प्रमोशन है इस पोर्टल के जरिए करेगा, ताकि हर एक जो रेसिडेंट्स है उन तक अपना जो स्कीम है स्टेट का वो पहुंच सके। सो my government मेरी सरकार portal by Uttar Pradesh government. Next है हरियाणा गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है एक पोर्टल जिसका नाम है Gram Darshan, Gram Darshan portal by Haryana government. Next है इंडियन गवर्नमेंट ने जो चिल्ड्रन है जो कोविड नाइन्टीन के लिए अपनी माँ बाप को खो चुका है, तो जो ऑर्फन है अभी उनके लिए एक पोर्टल लॉन्च करी है, वहां पर वो जाके अपना रजिस्ट्रेशन कर सकता है, अपना जो डिटेल्स दे सकता है वहां पर। तो उसके लिए एक वेबसाइट लॉन्च किया है इंडियन गवर्नमेंट ने, वेबसाइट है W W W P M care for children dot in. Next है राजस्थान गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है Raj Kisan organic, Raj Kisan organic by Rajasthan government. Next है केरला की जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उन्होंने लॉन्च करी है एक ऐप जिसका नाम है सर्प। इस ऐप के जरिए जो स्नेक बाइट होता है या फिर स्नेक के बारे में अवेयरनेस के लिए ये ऐप लॉन्च करी है, Sarp app by Kerala government. Next एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जो फॉर्मर यू एस प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने एक social media app platform launch करी है जिसका नाम है Gettr, G E T T R, Gettr. Basically क्या है कि जो Donald Trump former U S president है उनको सभी सोशल मीडिया ऐप जैसे कि फेसबुक, ट्विटर सभी जगहों से ब्लॉक कर दिया गया है। तो इसीलिए उन्होंने अपना बात रखने के लिए अपना खुद का सोशल मीडिया लॉन्च करी है जिसका नाम है G E T T R Gettr.
नेक्स्ट है फ्लिपकार्ट ने एक ऐप लॉन्च करी है Shopee for online business, Shopee app by Flipkart. Next है हरियाणा गवर्नमेंट ने और एक ऐप लॉन्च करी है जिसका नाम है जन सहायक आपका सहायक, जन सहायक आपका सहायक app by Haryana government. Next next है मेघालय गवर्नमेंट। मेघालय गवर्नमेंट ने एक ऐप लॉन्च करी है जिसका नाम है pensioners life certification verification certificate verification, pensioners life certificate verification by Meghalaya government. Next है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने लॉन्च करी है एक डिफेंस पेंशन स्कीम जिसका नाम है Sparsh, S P A R S H, Sparsh, Sparsh app by Ministry of Defence for defence pension. Next है डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने लॉन्च करी है एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड ऐप जिसका नाम है C P G R M S, C P G R M S app by defence minister Rajnath Singh. और ये ऐप, ये जो ऐप है वो ये आर्टिफिशियल बेस्ड ऐप है। नेक्स्ट है Department of Justice of Indian government launches enforcing contracts portal, enforcing contract portal by Department of Justice of Indian government. Next next है ईरान गवर्नमेंट ने लॉन्च करी है Islamic dating app Hamdam, Islamic dating app Hamdam by Iran government. Next दो इंफॉर्मेशन है बांग्लादेश को लेकर। बांग्लादेश गवर्नमेंट ने वर्किंग कर रहे, डेवलप करने का कोशिश कर रहा है अपना खुद का एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जिसका नाम है Jogajog, Jogajog social media platform by Bangladesh. Next Bangladesh और एक कम्युनिकेशन ऐप डेवलप कर रहा है जिसका नाम है Alapan, Alapan communication app by Bangladesh. So so, यहाँ पर ऐप्स एंड ई पोर्टल को लेकर इंफॉर्मेशन जो भी था खत्म हुआ। नेक्स्ट मैं मिसलेनियस current Affairs के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ और यही हमारा लास्ट टॉपिक रहेगा। मिसलेनियस में सबसे पहला question, Kandla special economic zone है फर्स्ट स्पेशल इकोनॉमिक जोन जिसको आई जी बी सी का ग्रीन सिटीज प्लेटिनम रेटिंग मिल चुका है। Kandla special economic zone Gujarat में सिचुएटेड है। नेक्स्ट है मार्टायर चंद्रशेखर आजाद की लाइफ के ऊपर एक एग्जीबिशन हुआ है जिसका नाम है आजाद की सूर्य गाथा, आजाद की सूर्य गाथा एग्जीबिशन, जिसको इनॉग्रेट किया member of parliament Arjun Ram Meghwal ने।
नेक्स्ट है यूनेस्को ने लिवरपूल, लिवरपूल है यू के में, यूनेस्को लिवरपूल को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट से डिलीट कर दिया। यानी कि पहले लिवरपूल वर्ल्ड हेरिटेज सिटीज के अंदर आता था लेकिन अभी नहीं है। नेक्स्ट है ओरछा एंड ग्वालियर, ये दोनों ही एम पी में है। तो ओरछा और ग्वालियर को यूनेस्को का हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप प्रोजेक्ट के लिए चूज किया गया है। Orchha and Gwalior of M P selected for historic urban landscape project by UNESCO. Next next है अफगानिस्तान का जो हेरात सिटी है, हेरात सिटी बन गया है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में। So Afghanistan Herat city now will be in will be called a world heritage site. Next है काकाटिया रुद्रेश्वरा यानी कि रामपापा, ये टेम्पल सिचुएटेड है तेलंगाना में। इसको अब यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की दर्जा दे चुका है। So Rampappa temple in Telangana is now in world heritage list. Next और एक सिटी है धोलावीरा। हड़प्पन सिविलाइजेशन का धोलावीरा अब बन गया है वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिस्ट में और ये बने हैं इंडिया का फोर्टी सिटी जो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में है। और जो कंट्री के पास फोर्टी वर्ल्ड हेरिटेज सिटी होता है उसको बोला जाता है यूनेस्को के द्वारा ब्राउन ब्राउन कंट्री, ब्राउन श्रेणी में आ चुका है अब इंडिया। और इंडिया से आगे दो सिटी है और इंडिया है तीसरे नंबर पर यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट की सिटीज में। नेक्स्ट है C E S C। C E S C है Calcutta electric board, Calcutta electric supply ऐसा कुछ होगा, फुल फॉर्म मुझे ठीक से याद नहीं है। तो सी ई एस सी अभी बन गया है L E D four point one zero plus M platinum certification मिल चुका है। सी ई एस सी का ऑफिस जो है उसको L E D V point four one plus M platinum certification और ये बन गया है first heritage building to receive this. Next next है इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने डिसाइड किया है कि इंडिया का first green hydrogen plant setup करने का मथुरा रिफाइनरी में। So Indian Oil Corporation decided to build first green hydrogen plant of India at its Mathura refinery. Next है यूनाइटेड किंगडम फिफ्टी इयर्स में पहली बार इंडिया को एप्पल एक्सपोर्ट करने का निर्णय लिया है।
नेक्स्ट है ट्विटर का जो एक फीचर था फ्लीट, जो शायद दो हज़ार बीस की नवंबर या दिसंबर में चालू हुआ था फ्लीट फीचर, तो ट्विटर ने डिसाइड किया है कि अब से वो फ्लीट फीचर को शट डाउन करने का डिसाइड लिया कर रहा है। नेक्स्ट है गूगल क्लाउड ने सिर्फ दिल्ली कैपिटल रीजन के लिए, दिल्ली एन सी आर के लिए एक अलग सा क्लाउड सिस्टम लॉन्च किया है। नेक्स्ट है जो ई कॉमर्स कंपनी है फ्लिपकार्ट, फ्लिपकार्ट ने डिसाइड किया है कि अब से वो प्ला, जो प्लास्टिक पैकेजिंग है वो अब से नहीं होगा, प्लास्टिक पैकेजिंग को बैन कर रहा है फ्लिपकार्ट। नेक्स्ट है प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने स्थापना किया है Ambedkar Memorial and Cultural Centre in Kanpur, Ambedkar Memorial and Cultural Centre in Kanpur. Next है इमिलियो मार्क्यूरेज, इमिलियो मार्क्यूरेज है वर्ल्ड लॉन्गेस्ट लिविंग मेल, यानी कि अभी तक वो जिंदा है एक अपना एक सौ बारह इयर्स एज में। Emilio Marquez world oldest living male. Next है प्रकाश जावड़ेकर, यूनियन मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर ने इनॉग्रेट किया नत्रक्स। नत्रक्स है Asia's longest high speed track, Asia's longest high speed track Natrax, और ये सिचुएटेड है मध्य प्रदेश के इंदौर में। नेक्स्ट है एक newly species of spider discover हुआ है महाराष्ट्र शहर में, जिसका नाम दिया गया है इक्वियस टुकारामी। जो टुकार टुकाराम अमले था, जिन्होंने मुंबई टेररिस्ट अटैक में अजमल कासब को जिंदा पकड़ने में मर्डर हुआ, तो जो टुकाराम अमले के नाम पे स्पाइडर का नाम दिया गया है इक्वियस टुकारामी। नेक्स्ट है यू एन का एक ग्लोबल फोरम होता है जिसको बोला जाता है U N P R M E. Basically जो मैनेजमेंट स्कूल्स होता है, कॉलेजेस होता है, इसके ऊपर एक ग्लोबल फोरम है U N P R M E. इसको इसमें आप I am M जो विशाखापत्तनम है वो अब कंट्री का थर्ड इंस्टीट्यूशन बन गए हैं जो U N P R M E में अपना जगह बनाया। सो, जुलाई महीने का current Affairs यहाँ पर खत्म हुआ। और अगर आपको स्टैटिक जी के मुझसे पढ़ना है तो मैं जो फेसबुक पेज है एग्जाम अफेयर्स का, वहाँ पर मैं डेली स्टैटिक जी के पोस्ट करता हूँ, सिंगल सिंगल स्टैटिक जीके नहीं पोस्ट करता हूँ, एक टॉपिक के ऊपर पूरा जो जो स्टैटिक जीके होता है वो सब मैं हर दिन अपलोड करता हूँ फेसबुक पेज में। आप जरूर एग्जाम अफेयर्स का फेसबुक पेज ज्वाइन करना। और आपको अगर इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए, यानी कि जुलाई महीने का जो current Affairs का पीडीएफ चाहिए, तो आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना। डिस्क्रिप्शन में दोनों ही चीज का लिंक दिया रहेगा। तो चलिए इसी नोट के साथ मैं यहाँ पर खत्म करता हूँ। जय हिंद।